हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class12thchemistry NCERT में आज का टॉपिक है हैलैएरीन की रासायनिक अभिक्रियाएं। सभी अभिक्रिया एक ही वीडियो के माध्यम से यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, पूरा विधिवत समझेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा और अच्छे से तैयार करना है सभी अभिक्रियाओं को। सीधा जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बूटज अभिक्रिया क्या है, बूटज फिटिंग क्या है, है ना, फिटिंग अभिक्रिया क्या है, अपचयन क्या है, हैलोजनीकरण है, ये सब कुछ इसी वीडियो के माध्यम से अपन कंप्लीट करेंगे। थोड़ा सा वीडियो लेंदी भी हो जाएगा प्यारे बच्चों, लेकिन आपको अच्छे से तैयार करना है। और हाँ, इसका यदि हैंड रिटन नोट्स लेना है तो मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि आपको कांटेक्ट करना है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। किस पर? छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर आपको कांटेक्ट करना है। आपको हैंड रिटन नोट्स मात्र हंड्रेड रुपये में दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से है ना तैयारी कर रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। बूटज फिटिंग अभिक्रिया पहला अभिक्रिया है। तो हैलोएरीन तो आपको पता है कि बेंजीन रिंग या उसके सजातीय श्रेणी है, उसके साथ यदि आपका हैलोजन तत्व जुड़ा है वो कहलाता है हैलोएरीन। इसलिए यहाँ पर परिभाषा लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, बेंजीन और उसके सजातीय एरोमेटिक यौगिक हैलोजन के साथ अभिक्रिया करके जो यौगिक बनाते हैं उन्हें हम कहते हैं हैलोएरीन। जिसमें अपन पहला अभिक्रिया देखेंगे बूटज फिटिंग अभिक्रिया। हम बूटज फिटिंग के साथ साथ बूटज अभिक्रिया भी समझाएंगे और फिर फिटिंग अभिक्रिया भी समझाएंगे, ठीक है ना, क्योंकि फिटिंग अभिक्रिया आपको समझना जरूरी है प्यारे बच्चों, और बूटज अभिक्रिया भी समझना जरूरी है। देखिएगा बूटज फिटिंग अभिक्रिया क्या है कि जब हैलोएरीन का हैलोजन परमाणु, हैलोएरीन का हैलोजन परमाणु, देखिएगा हैलोएरीन किसे कहेंगे, आपके पास है बेंजीन रिंग है ना, या कि मान लीजिए कोई एरोमेटिक सजातीय श्रेणी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बना लेते हैं एक बेंजीन रिंग, ये हमारा बेंजीन रिंग है, और इसके साथ यदि कोई हैलोजन तत्व जुड़ा हुआ है प्यारे बच्चों, तब ये कहलाएगा हैलोएरीन। ये जो हैलोएरीन है इसका हैलोजन परमाणु शुष्क ईथर की उपस्थिति में सोडियम से क्रिया करेगा। किससे क्रिया करेगा? सोडियम से क्रिया करेगा। साथ में रहेगा haloalkane. Haloalkane किसे कहेंगे? जैसे आपके पास सी एच थ्री है, ये मेथिल है और ये क्लोरीन जुड़ गया, तो ये haloalkane है। किसके प्रेजेंस में होता है? शुष्क ईथर की उपस्थिति में होता है। तो देखिएगा यहाँ पे सोडियम है, यहाँ पे आपका सी एल है और यहाँ पे सी एल है। तो जो सी एल है Na से क्रिया करके NaCl बना देगा, ठीक है। और बेंजीन रिंग प्यारे बच्चों, ये बेंजीन रिंग है तो बेंजीन रिंग रहने दीजिए, साथ में आपका ये सी एच थ्री है यहाँ पे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो बना लिया टालुइन, ठीक। यहाँ पर आप शुष्क ईथर लिख दें, क्या? शुष्क ईथर के उपस्थिति में यह अभिक्रिया होता है, तो शुष्क ईथर, इसको यदि हम नाम दे दें तो इसका नाम हो जाएगा टालुइन, क्या? टालुइन, ठीक है। और ये आपका प्यारे बच्चों क्या है, तो ये है क्लोरोबेंजीन, क्या है? क्लोरोबेंजीन। ठीक है, तो पहला रिएक्शन आपका कंप्लीट हो गया, बस सिंपल है, हैलो एरीन है। अब देखिएगा यहाँ पर बैलेंसिंग कराना है, सी एल सी एल, दो सी एल है तो दो का मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ पर एन ए पर दो का मल्टीप्लाई कर दें, तो ये आपका बूटेज फिटिंग अपक्रिया कंप्लीट हो गया। समझ रहे हैं ना, बूटेज फिटिंग अपक्रिया। हैलो एरीन है, है ना, शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्रिया कर रहा है। इसका जो क्लोरीन वाला भाग है यानी हैलोजन जो परमाणु है वो सोडियम के साथ क्रिया करेगा, साथ में आपका क्या रहेगा, haloalkane रहेगा, इससे अभिक्रिया करेगा और एल्काइन समूह द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। मतलब जो आपका क्लोरीन है वो एल्काइन समूह, ये आपका सी एच थ्री है ना, ये एल्काइन समूह या एल्काइलिक ग्रुप भी बोलते हैं, एल्काइल समूह या एल्काइन समूह यहाँ पर हम बोल सकते हैं, के द्वारा क्या हो जाता है, विस्थापित हो जाता है। सी एल यहाँ से निकलता है, सोडियम के साथ क्रिया करता है, एन ए सी एल बना लेता है। ये आपका हो गया बूटेज फिटिंग अपक्रिया। यदि यहाँ पर मैं आपको फिटिंग अपक्रिया समझाऊं प्यारे बच्चों, क्या फिटिंग अपक्रिया, सिंपल है, देखिएगा फिटिंग अपक्रिया बताता हूं मैं। फिटिंग अपक्रिया, फिटिंग अपक्रिया में क्या होगा, फिटिंग अपक्रिया में जो आपका यहाँ पर एक एल, एल्किल हैलाइड है या इसे हम कह सकते हैं haloalkane है, इसके जगह आप क्या जोड़ दो, एरिल हैलाइड जोड़ दो। जैसे आपने यहाँ पर लिया था क्लोरोबेंजीन, ठीक है, क्लोरोबेंजीन लिया था, फिर आपने दो सोडियम लिया था प्यारे बच्चों, सेम रिएक्शन कर रहे हैं, यहां पर भी हम क्लोरोबेंजीन ले लें, यहां पर भी क्लोरोबेंजीन ले लें, ठीक है। तब ये जो रिएक्शन बनेगा तो यहां से जो आपका सोडियम है प्यारे बच्चों, ये जो सोडियम है वो सी एल से क्रिया करके एन ए सी एल बना देगा, ठीक है। फिर जो आपका उत्पाद बनने वाला है यहाँ पर, तो ये आपका बेंजीन रिंग और इसके साथ ये आपका बेंजीन रिंग जुड़ जाएगा। इसे कहते हैं डाईफेनिल। ये क्या बना, डाईफेनिल। क्या बना, डाईफेनिल। ये है आपका प्यारे बच्चों क्या, फिटिंग अपक्रिया। फिटिंग अपक्रिया में क्या होता है, एल्किल हैलाइड का दो अणु, ये आपका एल्किल हैलाइड है, ये भी एल्किल हैलाइड है, एल्किल हैलाइड का दो अणु शुष्क ईथर की उपस्थिति में, किसके उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में सोडियम के साथ क्रिया कर डाईफेनिल बनाते हैं। क्या बनाते हैं, डाईफेनिल बनाते हैं। लिखना आपको हिंदी लिख लें, फिटिंग अपक्रिया, यहाँ पर हेडिंग डालें आप लोग, फिटिंग अपक्रिया, क्या, फिटिंग अपक्रिया, हेडिंग डालें आप लोग, फिटिंग अपक्रिया। इसमें लिखें, इसमें लिखें कि हैलो एरीन का दो अणु, क्या, हैलो एरीन का दो अणु शुष्क ईथर की उपस्थिति में सोडियम के साथ क्रिया कर डाईफेनिल बनाता है। क्या प्यारे बच्चों, आपने देखा हैलो एरीन के दो अणु या आपका यहाँ पर आ, Alkyl halide, sorry aryl halide, क्या? एरिल हैलाइड, एरिल हैलाइड के दो अणु, या तो आप कह सकते हैं हैलो एरीन के दो अणु, है ना, शुष्क ईथर के उपस्थिति में सोडियम से क्रिया करके डाइफेनिल का निर्माण करते हैं या डाइफेनिल बनाते हैं। ये आपका फिटिंग अपक्रिया। आपसे भी पूछ दिया जाए प्यारे बच्चों बूटज फिटिंग, और फिर आपको पूछ दे फिटिंग अपक्रिया, या कि आपसे भी पूछा जाए कि बूटज अपक्रिया बताओ, बूटज अपक्रिया, तो बूटज अपक्रिया आप बता दोगे। बूटज अपक्रिया में क्या होगा, अभी हमने लिया था दोनों के दोनों प्यारे बच्चों हैलो एरीन, अब यहाँ पर दोनों के दोनों haloalkane ले लें, जैसे ये C H three C L है और वही टू एन ए रहने दें, और प्यारे बच्चों पुनः C H three C L ले लें, तो वही आपका रिएक्शन रहेगा शुष्क ईथर। क्या? शुष्क ईथर, शुष्क ईथर। इस स्थिति में जो आपका एन ए सी एल है वो बाहर हो जाएगा, तो आपको बचेगा सी एच थ्री और सी एच थ्री बचेगा और एन ए सी एल बाहर हो जाएगा। सेम रिएक्शन है। तो ये आपका था प्यारे बच्चों बूटज अपक्रिया। मतलब आपने समझा बूटज अपक्रिया में दोनों एल्किल हैलाइड थे, बूटज फिटिंग में एक एल्किल हैलाइड और एक एरिल हैलाइड, और फिटिंग में दोनों के दोनों एरिल हैलाइड, दोनों के दोनों एरिल हैलाइड। समझ में आया मैं क्या कहा? बूटज अपक्रिया में आपने पढ़ा तो दोनों यानी दो जो आप अणु ले रहे हैं वो दोनों के दोनों अणु कौन थे, तो एल्किल हैलाइड थे। बूटज फिटिंग में एक एल्किल हैलाइड और एक एरिल हैलाइड, और जब फिटिंग अपक्रिया पढ़ रहे हैं तो दोनों के दोनों आपके एरिल हैलाइड या हैलो एरीन। समझ में आया कुछ प्यारे बच्चों कि हमने क्या बताया? यहां पर आप तीन अपक्रिया सीख ली, एक बूटज फिटिंग अपक्रिया, एक फिटिंग अपक्रिया, ये तो आपने पढ़ लिया हैलो एरीन की अपक्रिया को, ठीक है। और इसके पहले प्यारे बच्चों हमने बताया आपको एक और अपक्रिया क्या बता दिया, बूटज अपक्रिया। बूटज अपक्रिया में सिंपल है यार, जो आप दो परमाणु ले रहे हैं, दो अणु ले रहे हैं, तो वो दोनों के दोनों किसके होने चाहिए, haloalkane के। तो जब दोनों haloalkane होंगे तो फिर हमारा बूटज अपक्रिया, जब एक haloalkane और एक हैलो एरीन तो हमारा कहलाएगा बूटज फिटिंग अपक्रिया, और जब दोनों हैलो एरीन तो फिटिंग अपक्रिया। इसके बाद अगला अपक्रिया देख लेते हैं प्यारे बच्चों, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का बनना। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक किस प्रकार से बनता है, हैलो एरीन से। तो आप चाहे ब्रोमोबेंजीन ले लें या तो आयोडोबेंजीन ले लें, है ना, इसको शुष्क ईथर की उपस्थिति में मैग्नीशियम धातु से क्रिया कराएंगे तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बन जाएगा, ठीक है। हमने क्या कहा, चाहे आप ब्रोमोबेंजीन ले लो चाहे आयोडोबेंजीन ले लो। जैसे मैं यहाँ पर रिएक्शन करा के दिखा देता हूँ, ये आपका प्यारे बच्चों बेंजीन रिंग है, ठीक है। बेंजीन रिंग के साथ आप ले लो ब्रोमीन, तो ये आपका ब्रोमोबेंजीन है। ये सीधा केवल मैग्नीशियम के साथ क्रिया करेगा, किसकी उपस्थिति में, तो वही आपका रहेगा शुष्क ईथर। क्या? शुष्क ईथर, और सीधा ऐड हो जाएगा और कुछ नहीं होने वाला। ये आपका बेंजीन रिंग है और प्यारे बच्चों ये आपका जुड़ जाएगा एम जी बी आर, बस ये आपका ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। क्या है? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है।
ठीक है, जैसे आप यहां पर ऐसा भी क्रिया करा सकती हो, ये आपका बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग के साथ आप आयोडीन जोड़ दो और प्यारे बच्चों Mg ले लो, रिएक्शन में होगा शुष्क ईथर, शुष्क ईथर ये आपका उत्प्रेरक का कार्य करता है, बेंजीन रिंग और इसमें आप जोड़ दो MgI, तो ये आपका बन गया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। ठीक है, तो हैलो एरीन से ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बन गया। चाहे आप ब्रोमोबेंजीन ले लें अर्थात ब्रोमो एरीन या तो आयोडो एरीन, शुष्क ईथर की उपस्थिति में मैग्नीशियम धातु से अभिक्रिया करके सीधा का सीधा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाता है। ठीक है, सिंपल है। दूसरा रिएक्शन कंप्लीट ना। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक कैसे बन रहा है, पहला आपने देखा बुर्टच फिटिंग, फिटिंग और बुर्टच फिटिंग दोनों तो सिंपल है भैया। बुर्टच फिटिंग में आपने देखा एक haloalkane और एक हैलो एरीन, और फिटिंग में दोनों के दोनों हैलो एरीन, तो हमारा एक सिंपल था डाइफिनिल बना था। ठीक है, लेकिन यहां पर ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक में सीधा का सीधा आपके पास हैलो एरीन है, हैलो एरीन है, उसमें मैग्नीशियम जोड़ दो, योगात्मक अभिक्रिया की भांति है, सीधा योग हो गया। देखो ना, डायरेक्ट Mg जाकर के जुड़ गया Br के साथ, बस सिंपल है। तो आपका फेनिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड बनाता है। इसका नाम आपसे यदि कह दूं इसका, तो phenyl, phenyl magnesium bromide, phenyl magnesium bromide है। इसका नाम यदि आपसे मैं कहूं, इसका नाम बता दो, इसका नाम हो जाएगा फेनिल, फेनिल मैग्नीशियम और आयोडीन है प्यारे बच्चों, तो iodide, iodide, phenyl magnesium iodide. ठीक है, तो ये आयोडोबेंजीन था, ये ब्रोमोबेंजीन है, ये सीधा मैग्नीशियम के साथ क्रिया करके ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाते हैं। अब इसके बाद अगला अभिक्रिया देखेंगे अपचयन, मतलब आपके पास haloalkane है उसका अपचयन करेंगे। अपचयन मतलब, अपचयन मतलब या ऋण विद्युतीय तत्व निकल जाए या तो धन विद्युत तत्व जुड़ जाए। अपचयन में होगा क्या, अपचयन में क्या होता है, अपचयन में प्यारे बच्चों धन विद्युतीय तत्व का जुड़ना या इलेक्ट्रॉन का जुड़ना, या तो ऋण विद्युतीय तत्व निकल जाए। जैसे हम क्लोरोबेंजीन लेकर चल रहे हैं, उसमें क्लोरीन क्या है, ऋण विद्युतीय तत्व है। क्लोरोबेंजीन यदि लेकर चलें, हमारे पास क्लोरोबेंजीन है और क्लोरोबेंजीन में यदि आपसे हम पूछे क्लोरीन क्या है, ऋण विद्युतीय तत्व है। भैया आप चयन कराएंगे तो हाइड्रोजन तो जोड़ेंगे, ठीक है, जितना आवश्यकता होगा, ठीक है, और ये अपचायक की उपस्थिति में क्रिया होगा। निकिल और एल्यूमिनियम का मिश्रण ले ले, निकिल क्या है, अपचायक है, एल्यूमिनियम भी क्या है, अपचायक है। तो देखिए यहां से Cl निकलेगा तो Cl निकलेगा H के साथ क्रिया करके HCl बनाएगा। भैया ये ऋण विद्युतीय तत्व का निकलना ही तो ऑक्सीकरण है, या कि यहां पर जब Cl निकलेगा तो कुछ ना कुछ तो जाकर जुड़ेगा। जी हां, कौन जुड़ेगा, हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। आप कहोगे हाइड्रोजन यहाँ पर नहीं लिखे, सभी कार्बन के पास हाइड्रोजन रहता है लेकिन हाइड्रोजन लिखा नहीं जाता बेंजीन रिंग में, समझ रहे हो? तो यहाँ पे प्लस का चिन्ह हो गया। तो निकिल एल्यूमिनियम मिश्र धातु द्वारा क्षारों की उपस्थिति में, क्षार आप कोई भी ले लो, NaOH ले लो या KOH ले लो, क्षार की उपस्थिति में जो हैलोएरीन है अपचयित होकर हाइड्रोकार्बन देते हैं। हैलोएरीन में मैंने इसको लिया क्लोरोबेंजीन, जरूरी नहीं कि आप क्लोरोबेंजीन ही ले लो, ये था क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन। इसके साथ आप आयोडोबेंजीन भी ले सकते हो, ब्रोमोबेंजीन भी ले सकते हो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर प्यारे बच्चों एक बेंजीन रिंग बनाया, इसके साथ जोड़ दिया बी आर, पुनः टू एच, बाकी उत्प्रेरक वही आपका निकिल या एल्यूमिनियम ले लो, एन ए ओ एच की उपस्थिति में क्रिया होता है और वही आपका बेंजीन रिंग बनेगा, प्लस यहाँ से बी आर और एच हट करके एच बी आर अलग हो जाएगा, ठीक है, सिंपल है और कुछ नहीं हुआ। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर कहोगे सर बी आर था तो यहाँ पर हाइड्रोजन जोड़ के रखो, भैया चाहे हाइड्रोजन जोड़ो चाहे नहीं, उस कार्बन के पास हाइड्रोजन पहुंच गया, बस सिंपल है। तभी तो यहाँ पर कोई बंध नहीं है, नहीं तो हाइड्रोजन नहीं होता तो फिर सिंगल बॉन्ड से दर्शाते कि यहाँ किसी किसी के साथ ही बंध बनाने की क्षमता रखता है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की क्या है अधिकता है, किसी से बंध बना सकता है, तो फिर हाइड्रोजन जाकर के उससे बंध बनाता है। समझ रहे हैं ना। कार्बन की वैलेंसी चार होती है भैया, चार होती है, चार से ही बंध बना सकता है। तो ऑलरेडी जब हाइड्रोजन जुड़ गया तो उसका बंध कंप्लीट हो गया। तो अपचयन मतलब हाइड्रोजन का जुड़ना या ऋण विद्युतीय तत्व का निकलना। यहाँ पर आपका क्लोरीन या ब्रोमीन दोनों के दोनों ऋण विद्युतीय तत्व हैं और ये निकल रहे हैं मतलब अपचयन हो रहा है और उसकी जगह हाइड्रोजन भी जुड़ रहा है। तो ऋण विद्युतीय तत्वों का निकलना या धन विद्युतीय तत्वों का जुड़ना अपचयन हो रहा है। तो यहाँ पर जो हैलोएरीन का अपचयन होता है तो सीधा का सीधा क्या बनता है, हाइड्रोकार्बन। ये आपका हाइड्रोकार्बन है, समझ रहे हैं ना, हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन मतलब हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बना यौगिक। क्या? हाइड्रोजन और कार्बन से मिलकर बना यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाता है। इसके बाद अगला रासायनिक अपक्रिया देखें प्यारे बच्चों, OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन। OH समूह डायरेक्ट OH समूह जाकर के जुड़ेगा और OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन मतलब एक ऐसा हम अभिकारक लेंगे जो कि अपने पास OH समूह रखता हो, जैसे आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, KOH, इनको ले सकते हैं। तो देखिएगा क्लोरोबेंजीन को 200 वायुमंडलीय दाब और 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर NaOH के साथ गर्म करने से फिनाल बनता है। यह डाउ विधि भी कहलाती है। देखिएगा अभी आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं क्या, हैलोएरीन की रासायनिक अपक्रिया, और यहाँ पर बन रहा फिनाल। जब हम आपको फिनाल पढ़ाएंगे वहां पर भी आपको पता होगा ये रा-, रासायनिक अपक्रिया करोगे और फिनाल बनाने की विधि में इसी को पढ़ोगे सेम। इसलिए कुछ रिएक्शन ऐसे होते हैं जो अलग-अलग चैप्टर में मैच करते हैं, तो इनको भैया तैयार करना बहुत जरूरी होता है। जैसे अभी यहाँ पर तो आप हैलोएरीन की रासायनिक अपक्रिया पढ़ रहे हैं तो ये चीज पढ़ ले रहे हैं, इसके बाद जब आप फिनाल बनाने की विधि पढ़ेंगे तो वहां भी पढ़ लेंगे। तो जब हम OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन करेंगे, जैसे हम लेंगे क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन लेंगे प्यारे बच्चों, ये हमारा बेंजीन रिंग है, इसके साथ जोड़ देते हैं क्लोरीन, क्लोरोबेंजीन हो गया। किसके साथ क्रिया कराएंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसके पास OH समूह रहेगा, तभी तो OH समूह का प्रतिस्थापन होगा।
इस पर साफ कहा गया है कि टेम्परेचर होना चाहिए 300 डिग्री सेल्सियस और जो आपका एटमॉस्फेयर होना चाहिए वो 200 एटीएम है ना, वायुमंडलीय दाब 200 एटीएम यानी वायुमंडलीय दाब। तब होता क्या है, सिंपल है, Cl यहां से निकलता है और Na से क्रिया करता है तो NaCl बना लेता है। और जो आपका बेंजीन रिंग है प्यारे बच्चों, इस बेंजीन रिंग के साथ ये जो है OH जाकर के जुड़ जाता है तो बना लेता है फिनाल। क्या बना लेता है, फिनाल। ये क्या है प्यारे बच्चों, फिनाल बन गया। ये क्या बन गया, फिनाल बन गया। समझ रहे हैं ना कि आपका ये क्या है, क्लोरोबेंजीन है। ये क्या है, क्लोरोबेंजीन है, क्लोरोबेंजीन है। इसको अपन ने है ना 300 डिग्री सेल्सियस ताप और 200 वायुमंडलीय दाब पर NaOH के साथ गर्म किया। क्लोरोबेंजीन को NaOH के साथ हमने गर्म किया, किस कंडीशन पर, 200 एटमॉस्फेयर होना चाहिए, एटीएम यानी एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडलीय दाब, और प्यारे बच्चों 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करने से उत्पाद बनता है। यानी फिनाल बनाने की एक मेथड भी आपको यहां से तैयार कर लेना है। फिनाल बनाने की विधि, OH समूह का प्रतिस्थापन, OH समूह बेंजीन के साथ जुड़ जाएगा तो फिनाल कहलाता है। यदि किसी एल्किल मूलक के साथ जुड़ता है तो वो एल्कोहल कहलाता है प्यारे बच्चों, क्या कहलाता है, एल्कोहल। लेकिन यदि आपका, आ, बेंजीन रिंग है और उसके साथ OH जुड़ा है तो वो आपका फिनाल कहलाता है। तो OH समूह द्वारा प्रतिस्थापन आपको समझ में आ गया। इसके बाद आप एमिनो समूह द्वारा प्रतिस्थापन पढ़ सकते हैं, एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन, जैसे एल्काक्सी मान लीजिए आपका हो गया प्यारे बच्चों सोडियम एल्काक्साइड, थोड़ा हेडिंग डाल लेते हैं। अगला नंबर एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन, एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन, एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन। तो इसका डायरेक्ट रिएक्शन कराता हूं। जैसे मेरे पास है क्लोरोबेंजीन है, ठीक है, ये सी सिक्स है, एच फाइव है, ब्रोमोबेंजीन ले लेते हैं। और आप ले ले लीजिए एल्काक्सी समूह मतलब सोडियम एल्काक्साइड, तो एल्काक्साइड में ले लेते हैं मेथाक्साइड ले लेते हैं, सी एच थ्री जोड़ देंगे तो methoxide, C two H five जोड़ देंगे तो एथॉक्साइड, है ना। तो ये आपका सिंपल है प्यारे बच्चों, एक ईथर बनाएगा। कैसे ईथर बनाएगा, ये आपका Na जो है बी आर क्रिया करके एन ए बी आर बना लेगा। क्या बनाएगा, एन ए बी आर। तो आपका यहाँ पर बचेगा सी सिक्स एच फाइव और ये ओ बचेगा, ए सी एच थ्री बचेगा और एन ए बी आर अलग हो गया, एन ए बी आर अलग हो गया। तो जब एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन होता है तो आपका ईथर बनता है। इसे आप ईथर बनाने की विधि में पढ़ोगे। कहाँ पर पढ़ोगे, ईथर बनाने की विधि में पढ़ोगे।
ठीक है, ये आपका हो गया प्यारे बच्चों एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन। जब एल्काक्सी समूह, इसके जगह आप सी एच थ्री के जगह सी टू एच फाइव ले सकते हो, ठीक है, तो बन जाएगा ये सोडियम मेथाक्साइड। मेथ है तो मेथाक्साइड, एक कार्बन तो मेथाक्साइड। यदि हमारा दो कार्बन होता तो सोडियम एथॉक्साइड हो जाता, तीन कार्बन हो जाता तो सोडियम प्रोपाक्साइड हो जाता, ठीक है। तो ये आपका Na जो है वो बी आर से क्रिया करके एन ए बी आर. अब बी आर के जगह आप सी एल भी ले सकते हो ना भाई साहब, सी एल भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, सी एल ले लो तो आपका वही बनेगा। या इसके जगह आप, अ, फिनॉक्साइड भी ले लो, सोडियम फिनॉक्साइड, तो फिर आपका फेनिटाल बनेगा, ठीक। तो एल्काक्सी समूह द्वारा प्रतिस्थापन भी आप कर सकते हैं। और ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन वो चीज़ करा रहा हूँ, जो आपका हेलो एरीन का हेलोजनीकरण है, नाइट्रीकरण है, सल्फोनीकरण है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ना जरूरी है। तो चलिए देख लेते हैं अब हेलोजनीकरण प्यारे बच्चों, हेलो एरीन का हेलोजनीकरण। हेलोजनीकरण मतलब हेलोजन तत्वों का योग, सिंपल है। हेलोजनीकरण शब्द का मतलब हेलोजन तत्वों का योग। तो जैसे आपका F E C L three की उपस्थिति में, F E C L three क्या है, ऑक्सीकारक है। ऑक्सीकारक क्यों? क्योंकि दूसरे को प्रेरित करेगा भैया कि आप ऋण विद्युतीय तत्व को जोड़ो। ऑक्सीकारक कौन होता है? ऑक्सीकारक ये होता है जो दूसरे को ऑक्सीकृत कर दे, यानी दूसरे को प्रेरित करे कि तुम ऋण विद्युतीय तत्व को जोड़ो या धन विद्युतीय तत्व को त्यागो। तो F E C L three यही काम करता है, F E C L three यही काम करता है। बोलता है बेंजीन को बोलेगा कि आप सी एल को जोड़ो, तभी तो हेलोजनीकरण होगा। बेंजीन रिंग को बोलेगा कि आप क्या करो, आप जोड़ो सी एल को या आप जोड़ो ऋण विद्युतीय तत्व को। जैसे हम यहां पर लेकर चलते हैं क्लोरोबेंजीन, ये आपका बेंजीन रिंग है, इसके साथ जोड़ दो आप क्लोरीन, तो ये बन गया क्लोरोबेंजीन। इसकी क्रिया हेलोजनीकरण करा रहे हैं तो हेलोजन तत्व तो जोड़ेंगे ही, तो इसकी क्रिया सी एल टू से करा दी, किससे? सी एल टू से। आपका उत्प्रेरक F E C L three है ही है, F E C L three यहां पर है। तो प्यारे बच्चों ये आपका ऑक्सीकारक है, बोलता है भैया ऑक्सीजन या ऋण विद्युतीय तत्व ग्रहण करो। तो ये जो आपका क्लोरोबेंजीन है अर्थो एवं पैरा जगह पर, अर्थो क्या कहलाता है, ये आपका पार्श्व श्रृंखला है, ये अर्थो है प्यारे बच्चों। पैरा, पैरा मैंने बताया था, यदि आपका ये पार्श्व श्रृंखला है तो पैरा इसके नीचे वाले भाग को कहेंगे, ठीक है। तो अर्थो एवं पैरा समावयवी बनाता है, क्या? अर्थो एवं पैरा समावयवी। तो यहां पर आप लिख सकते हैं, जैसे देखिएगा अर्थो की जगह जुड़ा है अर्थो, फिर दो क्लोरीन है तो डाई लिखेंगे, अर्थो डाइक्लोरोबेंजीन, डाइक्लोरोबेंजीन, और इसका नाम तो आप दे ही सकते हो para dichlorobenzene, para dichlorobenzene, para dichlorobenzene. नाम बिल्कुल लिखते चलें क्योंकि नाम तो नहीं बनेगा तो भैया यदि आ गया कि क्लोरोबेंजीन से अर्थो डाइक्लोरोबेंजीन तो फिर आप नहीं कर पाएंगे ना वहां पे, इसलिए नाम लिखना जरूरी है। ये आपका क्लोरोबेंजीन था, ये आपका क्या था, क्लोरोबेंजीन। पूरा सेम रिएक्शन रहेगा नाइट्रीकरण में, है ना, सल्फोनीकरण में, आपका एल्काइलीकरण में, इनमें सेम रिएक्शन है प्यारे बच्चों, इसलिए आपको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना है, समझ रहे हैं, अच्छे से पढ़ना है।
तो हैलोजनीकरण में हैलोजन तत्व का योग हो गया। FeCl3 की उपस्थिति में क्लोरीन द्वारा क्लोरोबेंजीन के हैलोजनीकरण से आर्थो एवं पैरा समावयवी प्राप्त होते हैं। आर्थो समूह हमने कहा ना पार्श्व श्रृंखला के दाएं बाएं वाले भाग को आर्थो बोलेंगे, फिर जो नीचे रहेगा वो मेटा और सबसे नीचे जो रहेगा वो आपका पैरा। जैसे इसका दाएं वाला और बाएं वाला भाग ये क्या है, आर्थो पोजीशन है, फिर आपका ये मेटा पोजीशन है, फिर नीचे वाला भाग ये पैरा पोजीशन है। इसलिए पैरा दो क्लोरीन तो डाई, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर में क्लोरीन को क्लोरो और पूरा बेंजीन है तो पैरा डाइक्लोरोबेंजीन, यहाँ पे आर्थो डाइक्लोरोबेंजीन, ये आपका हो गया हेलोजनीकरण। इसके बाद देखते हैं सल्फोनीकरण। हेलोजनीकरण के बाद देखते हैं सल्फोनीकरण। सल्फोनीकरण में सल्फो समूह जुड़ेगा, सल्फोनीकरण में सल्फो समूह जुड़ेगा। हेलोजनीकरण में आपका, अ, हेलोजन तत्व क्लोरीन जुड़ा था, इसी तरह आप फ्लोरीन भी ले सकते हैं, ब्रोमीन भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सल्फोनीकरण में सल्फो समूह जुड़ेगा। देखिएगा सल्फो समूह क्या, सल्फो समूह कहां से मिलेगा, तो सल्फ्यूरिक अम्ल लेंगे, H two S O four, यहां से बनेगा सल्फो समूह, वो भी हम बताएंगे। सल्फोनीकरण सिंपल है कि सांद्र H two S O four लेंगे और हम क्लोरोबेंजीन के साथ क्या करा देंगे, सल्फोनीकरण करा देंगे। क्लोरोबेंजीन के साथ हम सीधा सिंपल क्रिया करा दें तो हमारे पास सेम पोजीशन वाले, अभी आपने क्या पढ़ा था, आर्थो एवं पैरा पर जुड़ेगा, तो हम प्यारे बच्चों H two S O four से क्रिया करा दें तो सिंपल है, ये आपका क्लोरोबेंजीन है, इसके भी दो समावयवी मिलेंगे, ये हमने क्लोरोबेंजीन बना दिया, एक और हमने क्लोरोबेंजीन बना दिया सेम पोजीशन, ठीक है, इसके एस ओ थ्री एच ये आपका बन गया भैया, ये आपका क्या है एस ओ थ्री एच, ये सल्फो समूह अर्थो पर जुड़ा है, और एस ओ थ्री एच ये आपका भी अर्थो, ये सॉरी ये पैरा पर जुड़ा है। ये कैसे जुड़ गया यार, कैसे रासायनिक अभिक्रिया होती है, थोड़ा समझने की जरूरत है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा तोड़ कर बताता हूँ। जो आपका H two S O four होता है, ठीक है, H two S O four, इसको हम H O H S O three कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। ये जो ओ एच होता है प्यारे बच्चों, ये जो ओ एच होता है, यहाँ से एक एच को निकालता है, है ना, और एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाता है, यानी माइनस एच टू ओ बाहर होता है, ठीक है। समझ गए कुछ, समझ गए। जो आपका H two S O four है ये टूटता है H O S O three H या H O H S O three में, तो सल्फो समूह अलग हो जाता है। सल्फो समूह क्या होता है, अलग होता है। यहां पे प्यारे बच्चों सल्फो समूह है, यहां पर आपका H two S O four में सल्फो समूह कैसे बनेगा, H O H S O three, ये आपका सल्फो समूह है, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं H O S O three H, तो ये आपका सल्फो समूह है। ओ एच जो होता है वो बेंजीन रिंग से एक हाइड्रोजन को लेता है और एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाता है। तो यहां पर भी आप देख सकते हैं, यहां पर आर्थो जुड़ा है तो अर्थो क्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, और यहाँ पे पैरा पे जुड़ा है तो पैरा है ना, पैरा सल्फ क्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल बनाता है। अर्थो पर जुड़ा हुआ है, ये आपका प्रधान क्रियात्मक समूह है ना, ये आपका प्यारे बच्चों अर्थो एवं पैरा दो समय भी प्राप्त हो सकते हैं, देख सकते हैं। अर्थो अर्थो क्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, पैरा क्लोरोबेंजीन सल्फोनिक अम्ल, समझ रहे हैं ना, यानी अर्थो भाग पर भी जुड़ता है और पैरा भाग पर भी जुड़ता है। इसी यहाँ पर हमने कह दिया ना एच टू के रूप में पानी बाहर निकलता है, क्योंकि यहाँ से एक OH निकलता है, यहाँ से H, और क्रिया करके प्यारे बच्चों आपका अलग हो जाता है एच टू ओ पानी। एक अणु हो सकता है, दो अणु हो सकता है, तीन अणु, जितना जरूरत पड़े। अभी हम यहाँ पर केवल दर्शा दिए कि एच टू ओ क्या हो रहा है, बाहर निकल हो, निकल रहा है। तो हैलोजनीकरण भी पता चल गया आपको और सल्फोनीकरण। इसके बाद हम पढ़ेंगे एल्काइलीकरण, यानी एल्किल समूह का जुड़ना। क्या? एल्किल समूह का जुड़ना। तो आगे आप लोग हेडिंग डाल ही लें, एल्काइलीकरण, इसे फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया के नाम से भी जानते हैं। और फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया मैंने पहले भी बताया था जब haloalkane पढ़ा, पढ़ा रहा था प्यारे बच्चों की फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया में A L C L three रहेगा उत्प्रेरक, चाहे आप यहाँ पर पढ़ रहे हो फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, चाहे आप एल्डिहाइड पर पढ़ोगे, चाहे आपका रहेगा प्यारे बच्चों फिनाल रहेगा, वहां भी पढ़ोगे फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया। जहां भी फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया आप पढ़ोगे, यानी अल्काइलीकरण या फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, वहां पर प्यारे बच्चों A L C L three रहेगा, वो भी निर्जल A L C L three हमेशा उत्प्रेरक का कार्य करेगा। समझ रहे हैं ना? सिंपल रिएक्शन से आपको समझ में आएगा। आपको लेना क्या है, क्लोरोबेंजीन। अब क्रिया किसका पढ़ रहे हो, क्लोरोबेंजीन का। क्लोरोबेंजीन आप ले लिए क्योंकि हैलोएरीन है, ये आपने क्लोरोबेंजीन ले लिया, क्लोरोबेंजीन। इसका क्रिया हैलोएरीन का क्रिया A L C L three के उपस्थिति में haloalkane से कराएंगे। जैसे हम ले लेते हैं C H three C L, क्या ले लेंगे, C H three C L. उत्प्रेरक तो आपको पता ही है प्यारे बच्चों, A L C L three लेंगे, निर्जल A L C L three. तो फिर सेम प्रोसेस, अभी आपने क्या कहा, आर्थो पोजीशन पर जोड़ना है और पैरा पोजीशन पर जोड़, सेम रिएक्शन कह रहा हूं ना, सेम। ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, रहने दो, एक में अर्थो में सी एच थ्री जोड़ दो और एक में पैरा में सी एच थ्री जोड़ दो, बाकी जो भी एच सी एल निकलना है बाहर हो जाएगा। कैसे, यहां से एच निकलेगा प्यारे बच्चों, ये सी एल को उठाएगा और एच सी एल के रूप में बाहर हो जाएगा, एच सी एल के रूप में बाहर हो जाएगा, कुछ मात्रा में अर्थो पोजीशन पर और कुछ मात्रा में पैरा पोजीशन पर। तो अर्थोक्लोरोटालुइन है, ये हमारा टालुइन है, इसके दाएं बाएं भाग को हम अर्थो बोलेंगे, ये हमारा पार्श्व श्रृंखला इसको मानेंगे, यहां पर ये पार्श्व श्रृंखला, तो इसका पैरा ये हो जाएगा। समझ रहे हैं ना, यहां पर थोड़ा समझिएगा, यहां पर डाउट हो जाएगा, कहोगे भैया ये टालुइन है, ये आपका टालुइन है, इसको मैंने पहले बताया टालुइन है, टालुइन के दाएं बाएं भाग पर अर्थो पोजीशन, तो ये आपको लिख देना अर्थोक्लोरो, अर्थोक्लोरो, इसका नाम है टालुइन। क्या, टालुइन। ये आपका प्यारे बच्चों पार्श्व श्रृंखला है सी एच थ्री, क्या, सी एच थ्री, इसके सीधा पैरा भाग होता है तो पैराक्लोरो, क्या, पैराक्लोरो टालुइन।
पैराक्लोरोटालुइन और ये क्या है आर्थोक्लोरोटालुइन। तो आर्थोक्लोरोटालुइन बनाता है, पैराक्लोरोटालुइन। दो समय में भी तीनों में आपने देखा, हेलोजनीकरण में देखा, आपने देखा नाइट्रीकरण में देखा, सल्फ यहाँ पर क्या है एल्काइलीकरण, तो एल्काइलीकरण में भी देखा, नाइट्रीकरण तो भी नहीं पढ़ा है सॉरी, सल्फोनीकरण में देखा, तीनों में आपने पोजीशन देख लिया, आर्थो एवं पैरा पर जुड़ता है। इसी प्रकार प्यारे बच्चों एसिलीकरण होता है, क्या एसिलीकरण। तो अगला नंबर आप हेडिंग डाल लें एसिलीकरण, एसिलीकरण आप लोग हेडिंग डालेंगे, यहां पर पढ़ेंगे एसिटिल समूह का जुड़ना, एसिटिल समूह C H three C O C L होता है एसिटिल क्लोराइड, इसका क्रिया कराएंगे। यहां पर हमने हेलो एरिन की क्रिया करा दिया, यहां पर सेम प्रोसेस है, सेम अभिक्रिया मैं करा देता हूं, आपसे बन भी जाएगा। एसिटिल क्लोराइड से A L C L three की उपस्थिति में अभिक्रिया कराएंगे, ठीक है, तो एरोमेटिक कीटोन बनते हैं। थोड़ा सा आप हिंदी लिख लें, तो ये आपको हिंदी लिखना है, एसिलीकरण, एसिलीकरण इसको बोलते हैं, मतलब एसिटिल समूह जुड़ेंगे, है ना। एसिटिल समूह कैसे होता है प्यारे बच्चों, थोड़ा देखिए, बेंजीन रिंग है और यहाँ पे क्लोरीन जोड़ दो, क्लोरोबेंजीन है। एसिटिल समूह कैसे मिलेगा, C H three C O C L, acetyl chloride लेंगे, सेम प्रोसेसर, कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना आपका A L C L three तो ले लो A L C L three, आप बेंजीन रिंग बना दो, यहाँ पे क्लोरीन जोड़ दो, जी हाँ, प्लस करके एक और बेंजीन रिंग बना दो और फिर यहाँ भी क्लोरीन जोड़ दो, यहाँ पर एसिटिल समूह जोड़ दो, इसका हो जाएगा C O C H three, यहाँ पर हो जाएगा C O C H three, ये आपका एसिलीकरण हो गया। फिर क्या पोजीशन यहाँ से निकला, एच यहाँ से निकला, सी एल निकला और प्लस एच सी एल बाहर हो जाता है, प्लस एच सी एल बाहर हो जाता है। ये अभिक्रिया यही चीज है, यानी एसिटिल क्लोराइड से A L C L three की उपस्थिति में हैलोएरीन क्रिया करके एरोमेटिक कीटोन बनाते हैं। क्या एरोमेटिक कीटोन बनाते हैं। ये पुनः पार्श्व श्रृंखला हो जाएगा, इसका ये आर्थो पोजीशन हो जाएगा, तो आर्थोक्लोरो एसिटोफिनोन, यहाँ पर ये आपका फिर से ये पार्श्व श्रृंखला हो जाएगा, इसका पैरा पोजीशन ये हो जाएगा, तो पैराक्लोरो एसिटोफिनोन हो जाएगा। आर्थोक्लोरो एसिटोफिनोन फिर पैराक्लोरो एसिटोफिनोन। फिर समझे ये आपका पार्श्व श्रृंखला, इसके दाएं बाएं भाग को हम आर्थो कहते हैं। पहले भी बेंजीन मैंने इसीलिए बेसिक से कराता भैया, बेसिक से कराया हूँ। इसके पहले भी जो वीडियो मैंने हैलोएरीन का सामान्य परिचय बताया था उसमें आप लोग अच्छे तरीके से समझे थे कि जो ये पार्श्व श्रृंखला, इसके दाएं वाले और बाएं वाले भाग को आर्थो पोजीशन कहते हैं। ये आपका पार्श्व श्रृंखला, इसके दाएं वाले और बाएं वाले भाग को आर्थो पोजीशन, फिर ये मेटा, और फिर जो अब सबसे नीचे होता है इसके सीधा अपोजिट में वो आपका पैरा पोजीशन कहलाता है। ये आपका एसिलीकरण हो गया, ठीक है। इसके बाद अपन देख लेते हैं नाइट्रीकरण।
तो आज का आखिरी रिएक्शन प्यारे बच्चों नाइट्रीकरण और ऑक्सीकरण मैं छोड़ दूंगा, जो कि आपके ऊपर रहेगा। ऑक्सीकरण आप स्वतः करोगे। तो आज का ऑक्सीकरण, सॉरी आपका होमवर्क रहेगा और नाइट्रीकरण आज का आखिरी रिएक्शन है। नाइट्रीकरण एक चीज नोट डाउन कर लो, जैसे सल्फोनीकरण में प्यारे बच्चों सल्फो समूह के लिए एच एन ओ थ्री लेते हैं। नाइट्रीकरण में जो अभिक्रिया संपन्न होगी उसमें नाइट्रिक अम्ल रहेगा ही रहेगा, ठीक है। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में यदि नाइट्रीकरण शब्द आ गया मतलब नाइट्रिक अम्ल लेना ही लेना है नाइट्रीकरण में, क्योंकि वहां से जुड़ता है नाइट्रीकरण में नाइट्रो समूह। क्या जुड़ता है? नाइट्रो समूह, ठीक है। तो जो आपका नाइट्रीकरण अभिक्रिया है तो पहले आर्थो एवं पैरा पोजीशन में सेम रिएक्शन होता है, सेम नाइट्रो समूह जुड़ता है। जैसे यहां पर हम क्रिया करा रहे हैं, हम बेंजीन रिंग ले लेते हैं प्यारे बच्चों और इसके साथ जोड़ देते हैं क्लोरीन, तो बन गया क्लोरोबेंजीन। नाइट्रीकरण में हमारा रहता है एच एन ओ थ्री, ठीक है, plus H two S O four रहता है। फिर इसको क्रिया कराते हैं, गर्म करते हैं, तो देखिएगा ये भी बेंजीन रिंग है प्यारे बच्चों, प्लस ये भी आपका बेंजीन रिंग है, इसके साथ क्लोरोबेंजीन, इसके साथ क्लोरोबेंजीन। हमने कहा आर्थो पर जोड़ा और पैरा पर जोड़ा, तो दोनों समन्वय भी मिल गए आर्थो एवं पैरा पर। लेकिन बाद में यही जो अभिक्रिया है तो one two four di nitro, ठीक है, one two one chloro two four di nitrobenzene बनाता है। कहने का मतलब एक ही एक ही रासायनिक अभिक्रिया दर्शा देता है, यानी क्लोरीन यहाँ पर टू नंबर पे नाइट्रो और फोर नंबर पे नाइट्रो, तो आपका one chloro two four nitrobenzene बना दिया। तो ये जो नाइट्रीकरण होता है इसमें भी देखिए सेम आपका ortho position para position same reaction है ना। हाइलोजनीकरण में आपने देखा सेम आर्थो एवं पैरा पोजीशन, सल्फोनीकरण में आपने देखा आर्थो एवं पैरा, एल्काइलीकरण में देखा आपने यानी फ्रीडल क्राफ्ट में आर्थो एवं पैरा, एसिलीकरण में आपने देखा आर्थो एवं पैरा, नाइट्रीकरण में भी देखा आपने आर्थो एवं पैरा। देख लो, यदि आप सभी रिएक्शन को कंपेयर करके पढ़ते हैं तो आपसे सारे के सारे जितने भी अभिक्रियाएं हैं ना, चार से पांच, सभी के सभी अभिक्रियाएं आपसे बनेंगे। यदि आप अभिक्रिया को कंपेयर करके नहीं पढ़ेंगे तो आपसे भूलेगा ही भूलेगा। तो आज ये जो हैलैएरीन की रासायनिक अभिक्रियाएं हैं, उम्मीद करता हूं काफी अच्छे तरीके से आप समझ गए होंगे। जो एग्जाम की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है उन्हीं को मैंने कराया है। और कोशिश यही रहता है प्यारे बच्चों कि लंबे वीडियो के माध्यम से का आपको अब ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स कराया जाए ताकि आपका अधिक से अधिक कोर्स हो और आप प्रॉपर रूप से अच्छे से तैयारी करें। यदि आप प्रीवियस ईयर का भी वीडियो देखते हैं तो वो भी आपको पूरे के पूरे नंबर देंगे, बिल्कुल आप चिंता नहीं करें। आपका जो सिलेबस है, यदि आपको लगता है कि थोड़ा लेट चल रहा है तो आप जाइए प्लेलिस्ट में पुराने वीडियो देखिए, किसी भी चैप्टर के वीडियो आप देख सकते हैं, अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। और आज का वीडियो उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।